कि अब कुमार गोयर जी जो है अब वो जिलास पताल में कारी रथ है उनके नाम से ब्लड ब्लड बेंक का जो लाइसेंस है इस और उन्हीं के नाम से पहले कोई पैफोलाजिस्ट नहीं थी तो वो जो है एनेचे एनेचेम से नियुकती हुआ था को पैफोलाजिस्ट है इसलिए उनके नाम से ब्लड बेंक का लाइसेंस जारी हुआ था और इसलिए वो उनके नाम मने है वो अब बागी वो आते हैं या नहीं आते हैं अब है स्मिल सर्जमन अच्छे से बता आपाएंगे हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाएंगे अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करे धन्यवाद